हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। तो इस वीडियो में गाइज आप लोगों को हम गुणनखंड ज्ञात करना सिखाएंगे कि आप लोग कैसे गुणनखंड बहुत ही आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो गाइज इस वीडियो को ध्यानपूर्वक ही देखिएगा, क्योंकि हम इस वीडियो में बहुत ही आसानी से गुणनखंड ज्ञात करना आप लोग को सिखाएंगे। तो चलिए गाइज ध्यान दीजिएगा। देखिए गाइज यहाँ पर हमारा पहला सवाल क्या कह रहा है, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स माइनस नब्बे का गुणनखंड कीजिए। मतलब इसका क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो चलिए गाइज सबसे पहले इसका गुणनखंड हम लोग निकालते हैं और सीखते हैं कि गुणनखंड कैसे निकाला जाता है। ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिएगा। चलिए ध्यान दीजिएगा। अब देखिए देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर दिया हुआ है प्लस एक्स और माइनस नब्बे, तो इस पर अभी ध्यान नहीं देना है। देखिए गाइज यहाँ पर यह नब्बे जो है ना, यह नब्बे नब्बे को क्या करना है हम लोग को, ऐसे दो तोड़ में तोड़ना है, मतलब ऐसे दो भागों में नब्बे को बांटना है कि जोड़ने या घटाने पर यह एक्स आना चाहिए। तो कैसे आप लोग करेंगे, ध्यान दीजिए। यह आप लोग को सोचना होगा या क्या करना होगा, नब्बे का गुणनखंड ज्ञात कर लेना होगा। जैसे मान लीजिए नब्बे को हम दो भाग में बांट रहे हैं, जैसे मान लीजिए पहला भाग मान लेते हैं दस और दूसरा भाग मान लेते हैं कितना, नौ। देखिए इन दोनों को जब गुणा करेंगे दस और नौ तो कितना आएगा, नब्बे आएगा। अब देखिए, और देखिए यहाँ पर दस है और यहाँ पर नौ है, तो देखिए आप लोग तो सोच रहे होंगे कि देखिए दस और नौ को जब जोड़ेंगे तो उन्नीस हो जा रहा है। अब देखिए दस में जब नौ घटा रहे हैं तो एक आ रहा है, यही हम लोग का कैसे है। लेकिन यहाँ पर आप लोग सोच रहे हो यहाँ पर तो एक्स है, तो अब क्या करना है गाइज, यहाँ पर इसमें भी एक्स लगा देना है और इसमें भी एक्स लगा देना है। तो यह कितना हो गया दस एक्स और यह कितना हो गया नौ एक्स। अब देखिए गाइज इस दस एक्स में जब आप लोग नौ एक्स घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स आ जाएगा। तो इस तरह से आप लोग दो गुणनखंड अपने मन में सोचिएगा और क्या कीजिएगा। अब यहाँ पर हम बतला रहे हैं जैसे जैसे करना है। तो देखिए इस यह एक्स स्क्वायर है ना, तो इसको इसी तरह से लिख देना है। अब ध्यान दीजिएगा यह प्लस है ना तो प्लस का चिन्ह देना है। अब देखिए और यह एक्स है ना तो अब एक्स नहीं लिखना है। अब देखिए वही जो हम लोग यह सोचे ना कि दस एक्स में ले जब नौ एक्स घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, यही लिख देना है दस एक्स और माइनस नौ एक्स। देखिए इस, इसका मतलब क्या हुआ, दस एक्स और माइनस नौ एक्स का मतलब क्या हुआ, एक्स। और देखिए यहाँ पर माइनस नब्बे है ना तो इसको लिख देना है माइनस नब्बे। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, अब देखिए अगले स्टेप में आप लोगों को क्या करना है, इस तरह से ध्यान दीजिएगा। देखिए यह एक्स स्क्वायर है ना और यह दस एक्स, इन दोनों में से कॉमन निकालना है। तो अब देखिए यहाँ पर तो दो गो एक्स है और यहाँ पर एक गो एक्स है, तो हम क्या करेंगे इन दोनों में से एक्स कॉमन कर लेंगे। तो एक्स हम यहाँ पर कॉमन कर रहे हैं। तो अब ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर दो गो एक्स था और एक गो एक्स हम बाहर निकाल लिए तो अंदर में एक गो एक्स बच जाएगा इस तरह से। अब देखिए यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देते हैं। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर देखिए दस गुणे एक्स था तो एक्स तो हम बाहर निकाल लिए तो अंदर में क्या बच गया, दस बच गया सिर्फ इस तरह से। अब ध्यान दीजिएगा, अब देखिए अब देखेंगे नौ एक्स और देखिए इस नब्बे में देखेंगे क्या कॉमन है, तो इन दोनों में देखिए पहले तो माइनस कॉमन दिखाई दे रहा है, उसके बाद देखिए दोनों में नौ है, इसमें एक्स तो है लेकिन इसमें एक्स नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों में से माइनस नौ कॉमन कर लेंगे। तो माइनस नौ हम इस तरह से कॉमन कर लेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, तो देखिए यहाँ से देखिए माइनस निकल गया और नौ निकल गया, तो क्या सिर्फ बच गया यह एक्स, तो एक्स अंदर लिख देंगे। अब यहाँ पर ध्यान देना है, देखिए इसमें से हम क्या निकाले हैं, माइनस निकाले हैं, तो अब क्या हो जाएगा, यहाँ पर प्लस हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, और देखिए नब्बे में ले हम नौ निकाले हैं, तो देखिए क्या होता है, नौ गुणे दस कितना होता है यहाँ पर, नब्बे होता है। तो नौ तो हम निकाल लिए हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या बच गया, देखिए यह दस ही ना सिर्फ बचेगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पर थोड़ा आप लोगों को ध्यान देना है गाइज, यहाँ पर यदि यह मान और यह मान आप लोगों को एक जैसा आएगा ना, तो आप लोग जान जाइएगा कि जो आप लोग गुणनखंड निकाल रहे हैं ना, वह गुणनखंड बिल्कुल आपका सही है। अब देखिए आगे क्या करना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए क्या करना है, इसको और इसको कॉमन कर लेना है, मतलब यह दोनों जगह से कॉमन निकल जाएगा इस तरह से। तो हम क्या कॉमन कर रहे हैं, एक्स प्लस दस, तो देखिए दोनों जगह से निकल जाएगा क्या, एक्स प्लस दस इस तरह से। तो यहाँ पर सिर्फ क्या बच गया, एक्स बच गया, और यहाँ पर क्या बच गया, माइनस नौ इस तरह से। तो यही हम लोग का क्या हो जाएगा, गुणनखंड हो जाएगा। तो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से गुणनखंड निकाल सकते हैं। तो देखिए गाइस हम पहले क्या किए, देखिए गाइस यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, पहले हम क्या किए, यह जो अंतिम में था इसको ऐसे दो भागों में बांटे कि उसको जोड़ने या घटाने पर यह बीच वाला आ जाए। तो देखिए हम कैसे सोचे, दस और नौ सोचे और दोनों में एक्स लगा दिए, तो दस में ले, देखिए दस एक्स में ले जब नौ एक्स घटा देंगे तो देखिए यहाँ पर एक्स आ जाएगा। अब उस तरह से हल करते आगे चल गए। तो इसी तरह से आप लोगों को भी हल करते जाना है गाइज। अब चलिए गाइज एक और हम सवाल लिए हुए हैं, उसको भी बनाना आप लोगों को सिखलाते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर दूसरा सवाल है, चलिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर देखिए है यह सवाल, x square plus x minus एक सौ दस। तो देखिए इसको क्या करना है, देखिए इसमें भी देखिए एक सौ दस जो है ना, इसको दो तोड़ में तोड़ना है, यानी इसको दो भागों में तोड़ना है। तो चलिए हम तोड़ते हैं। तो देखिए इस तरह से पहला भाग, देखिए पहला भाग हम मान लेते हैं ग्यारह, अब ध्यान दीजिएगा, और दूसरा भाग हम मान लेते हैं दस। अब देखिए ग्यारह में जब हम दस से गुणा करेंगे तो एक सौ दस हो जाएगा। अब देखिए, और देखिए यहाँ पर एक्स हम लोगों को लाना है, तो अब हम क्या करेंगे, इसमें भी एक्स एगो लगा देंगे और इसमें भी एक्स लगा देंगे। अब देखिए ग्यारह एक्स में ले जब हम दस एक्स घटा देंगे तो एक एक्स आ जाएगा इस तरह से। तो यही हम लोगों का क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लिखेंगे इसको। अब देखिए तो यह एक्स स्क्वायर है तो इसको लिखेंगे एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे, और यह एक्स है ना तो अब एक्स नहीं लिखेंगे, अब हम लिखेंगे ग्यारह एक्स माइनस दस एक्स, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर माइनस एक सौ दस है तो माइनस एक सौ दस हम लिख देंगे।
अब अगले स्टेप में ध्यान दीजिएगा। अब देखिए अब इसमें ले और इसमें ले हम कॉमन दिखेंगे। तो देखिए गाइज इन दोनों में सिर्फ एक्स कॉमन है, तो हम क्या करेंगे, एक्स इस तरह से कॉमन निकाल लेंगे। तो यहाँ पर दो गो एक्स है, एगो एक्स निकल गया तो एगो एक्स बच गया, और यह प्लस का चिन्ह है तो प्लस देते हैं। देखिए यहाँ से देखिए एक्स निकल गया तो यहाँ पर क्या सिर्फ बच गया, ग्यारह। अब ध्यान दीजिएगा, और देखिए इन दोनों में देखिए माइनस दिख रहा है और दस दिख रहा है, तो माइनस दस हम क्या करेंगे, कॉमन कर लेंगे। अब ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर क्या बच गया, एक्स, और देखिए यहाँ से तो माइनस निकल गया तो प्लस हो जाएगा, और यहाँ से देखिए दस कॉमन निकला है तो देखिए एक सौ दस को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा एक सौ दस को हम लिख सकते हैं ग्यारह गुणे दस। तो देखिए यहाँ से दस तो यहाँ से निकल गया, तो यहाँ पर क्या सिर्फ बच गया ग्यारह, यहाँ पर क्या बच जाएगा ग्यारह। देखिए यहाँ पर भी देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, यह और यह कॉमन कर लेंगे। तो हम क्या कॉमन कर रहे हैं, एक्स प्लस ग्यारह, तो हम एक्स प्लस ग्यारह यहाँ से कॉमन कर रहे हैं। देखिए तो यह जो है ना एक्स प्लस ग्यारह ये दोनों जगह से हट जाएगा, तो यहाँ पर क्या सिर्फ बच गया एक्स, और यहाँ पर बच गया माइनस दस। तो देखिए यही हम लोग का गुणनखंड आएगा, यानी जब हम x square plus x minus एक सौ दस का गुणनखंड निकालेंगे तो यही आएगा एक्स प्लस ग्यारह इंटू एक्स माइनस दस, यही हम लोग का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप लोग भी बहुत ही आसानी से गुणनखंड इस तरह से आप लोग निकाल सकते हैं। देखिए गाइज इस देखिए दोनों सवाल हम बनाए ना गाइज, देखिए इसमें कितना प्रोसेस से हम लोग को गुजरना पड़ा, इस बात पर ध्यान दीजिए। देखिए पहला प्रोसेस देखिए, यह तो देखिए सवाल था, तो देखिए सवाल दिया हुआ था, देखिए पहला प्रोसेस और दूसरा और तीसरा, यानी तीन प्रोसेस से हम लोग गुजरने, उसके बाद हम लोग का आंसर आ गया। मतलब सिर्फ तीन स्टेप हम काम किए। देखिए गाइज दूसरे सवाल पर भी ध्यान गौर कीजिएगा, यहाँ पर देखिए देखिए यह हमारा पहला स्टेप है, यह दूसरा है और यह क्या है तीसरा में आंसर आ गया। तो मात्र हम तीन स्टेप काम किया और हमारा आंसर आ गया। तो गाइज आप लोगों को भी यह विधि अपनाना है और इसी तरह से गुणनखंड अगली बार से बनाना है।